कि दिर्व यह लियाग उन्हें कुछ लोग को छोड़ दिया कुछ और एडिकल हो रहे हैं वे दस पंदरा बीस मिनट में सब छूट जाएंगे क्योंकि सब जेगे के धरने खतम हुए हैं आपस में संपर्क नहीं किसी का हुगा तो हमारी मिटिंग है कल अमरोज में हैं उत्तर परदेश में फिर हम लखीमपूर खिरी जाएंगे तीस तारीक में 31 तारीक में फैजाबाद जा रहे हैं यूंकि फैजाबाद में बहुत कोश्चन भी होंगे और उन्हें दमकी भी दे रखी हैं के फैजाबाद में दियान देनेगे तो वहांपे भी 30 तारीक में प्रोग्राम हैं वहांपे जाएगें पहली तारीक का टपल में प्रोग्राम है तो यह मुद्दा किसान जहांपे भी 5 रहेगी पंचात रहेगी उसमें रहेगी यह लड़कियों वाला मुद्धा उसमें रहेगा ग्यारा तारीक में भाज्यू में मिटिंग है सामली में उसमें रहेगा अपने समझेंगे मिन्ग करके और विरोध पूरा है यह नहीं विरोध रहेगा कहीं परदेशों में पुलिस ने किसानों को रोक्या, उनके घरों में कैद करे तो आंदोलन सक्सेस्फूल हुआ है कि पूरा परदेश लगया, कहीं स्टेट की सरकार लगी, भारत सरकार लगी आप लोग सब लगे, आपका सब का धन्देवाद अब पता नहीं उनका किस टेम तक आएंगे, आएंगे धन्देवाद है जितना इस आंदोलों को समर्थन दिया, उनका सब का धन्देवाद है रेसलर के लिए हैं कि उनने आंदोलों बढ़िया, उनने लड़ा, और हम उस आंदोलों के साथ में खाप पंचाते हैं और जो रेसलर कमेटी निरने लेगी हम उस निरने के साथ में हैं अभी सब लोग चले जाएंगे जो भी कमेटी पहलवानों की कमेटी लेगी निरने और जो खाप पंचात निरने लेगी हम सब उसके साथ में हैं जो भी वनिरने लेंगे वे जंतर मंतर में बठें दूसरी एंगा बठें गाम में बठें हमारी पंचाद के एजेंडे में वेसलरू का मुद्दा रहेगा और गिरफ्तारी किसने नहीं नहीं बताओ क्या गरो किसका टक्कर मारू जाएगा तक अब भी लोग का धन्यवाद आएज सबस्क्राइब आपके नहीं सब्सक्राइब कर देजिए विटिंग तो चल ली पूरे प्रतेशों आप कब अब इस पर निरना लेंगे कल परसुमें क्या इसका निरना लेंगे खेल कमेटी और खाब पंचाद जो निरना लेगी हम उनके साथ में हैं